हाय दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबों का चैनल पर। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद कर रहा हूँ बहुत अच्छे से होंगे और अपने पढ़ाई और तैयारियों में भी बहुत अच्छे से लगे होंगे। तो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में आपको मैंने बताया आपके IBPS PO interview preparation part seven में आपके स्ट्रेंथ्स के बारे में। क्लियर है? होप करता हूँ उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। इस वीडियो में बात होगी आपकी पार्ट एट, जो कि होगी आपके वीकनेस से रिलेटेड। चूंकि एक बहुत ही ट्रिकी पार्ट होता है किसी भी interview में स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेस वाला। ऐसे स्ट्रेंथ्स या ऐसे क्या वीकनेसेस बोलने चाहिए जिससे कि वो बहुत ही इंप्रेसिव हो, या फिर आप वहाँ पे काउंटर क्वेश्चन में फंस ना जाओ, राइट। या फिर उससे अच्छा कि अगर आप वहाँ पे ऐसे कोई वीकनेस बताओ जिससे वो ऐसी कोई डिमेरिट ना निकाल पाए जो कि आपके लिए मार्क्स को काटने के कारण बने, है ना। तो इसीलिए ये वीकनेस एक बहुत ही ट्रिकी पार्ट होता है जिसको आप बहुत ही स्मार्टली आपको टैकल करना होगा आपके interviews में। तो क्या ऐसे वीकनेस हो सकते हैं जो हम दें जो वीकनेस भी लगे, या उससे ऐसा इंप्रेशन नहीं जाए कि ये वीकनेस कहीं ना कहीं हमारे उस इंडस्ट्री के लिए जिसके लिए हमने इस interview में आया है, जिसे हम चा-, चाहते हैं कि जिसमें हमारी जॉब लगे, उसके लिए वो प्रॉब्लम का कारण ना हो। तो वो स्मार्ट वीकनेसेस क्या हो सकते हैं वो बताऊंगा इस पूरे वीडियो के लास्ट तक। पहली चीज़ आप ध्यान रखिएगा सर कि वीकनेस हर किसी की एक अपनी होती है, वो उसे बिल्कुल बता सकते हैं। बस आपको ध्यान क्या रखना है कि आप उसे जस्टिफाई कर पाओ, क्योंकि अगर आप उसे जस्टिफाई नहीं करोगे और वो आपसे काउंटर क्वेश्चंस पूछेंगे तो आप फिर आप फंसने लगोगे। अगर आप बोल दोगे कि मैं थोड़ा डर जाता हूँ, राइट, बहुत लोग बोलते हैं थोड़ा फियर्ड हूँ या फिर थोड़ा ज़्यादा शाई हूँ, तो उस केस में बोलेंगे फिर आप डर जाते हो तो आप काम कैसे करोगे, कस्टमर्स आएंगे, बहुत तरह की इन्वायरमेंट हो सकती है, बहुत तरह की बातें हो सकती है, तो उस केस में आप कैसे हैंडल करोगे, नर्वस हो जाओगे या इस तरह से करोगे, कैसे करोगे, क्या करोगे, तो वहाँ फंसने वाली बात हो सकती है, राइट। तो वो सर्कमस्टांस नहीं वहाँ हो तो उसके लिए पहले से क्यों ना प्रिपेयर हो जाए। तो चलिए आपको देता हूँ कुछ ऐसे वीकनेस जो कि अगर आप बोलते हो तो आपके लिए बहुत यूजफुल होंगे, ठीक है। पहला वीकनेस जो आप मेंशन कर सकते हो वो होगा आपका बैड हैंड राइटिंग, पिछले वीडियो में बताया था सर। और याद रखिएगा अपने कोई भी स्ट्रेंथ हो या वीकनेस हो उसे आपको अपने interviews में आपके एम्प्लॉयर से जिसके लिए आप interview देने जा रहे हो उससे आपको रिलेट करना आना ही चाहिए, क्योंकि जब वो पूछेंगे तो वो जानना चाहेंगे, सुनना चाहेंगे कि क्या आप उसको या उसके बेनिफिट्स को आप अपने एम्प्लॉयर से जोड़ सकते हो या जस्टिफाई कर सकते हो या नहीं, ठीक है। तो पहली वीकनेस पिछले वीडियो में हिंट दिया था वो हो गया आपके बैड हैंड राइटिंग या पुअर हैंड राइटिंग के बारे में। आप बोल सकते हो if they ask you then what are your weaknesses, then you may say that poor handwriting of mine is one of my biggest weakness. तो इसके चलते आपको आपके एम्प्लॉयर के साथ भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ना आपके लिए इसके मार्क्स कटेंगे। वो पूछेंगे कैसे भाई, कैसे आपका पुअर हैंड राइटिंग आपका वीकनेस, आप बोल सकते हो थोड़े बहुत अगर आपके परसेंटेजेस भी कम आए थे just because of my handwriting at that point of time I wasn't able to secure high marks, maybe थोड़ी हैंड राइटिंग मेरी खराब थी, तो वो बोलेंगे तो बैंक में कैसे काम करोगे अगर आपको बहुत सब लिखना होगा या फिर ये काम करना होगा, राइट। तो आप बोल सकते हो कि सर हैंड राइटिंग का वहाँ पे वैसा बड़ा रोल हो ही नहीं रहा है क्योंकि आप सिस्टम में काम कर रहे हो, राइट। आपको कंप्यूटर में टाइप करना होगा, थोड़ी बहुत लिखनी होगी, तो आप बोलना कि मैं इस पर बहुत वर्क कर रहा हूँ और बहुत प्रैक्टिस कर रहा हूँ and I am very hopeful कि आने वाले टाइम में मेरी हैंड राइटिंग काफ़ी सुधर जाएगी। अगर वो बोलते हैं कुछ पेपर में लिख के दिखाओ तो थोड़ा सा बुरा लिखते हुए फिर उसको थोड़ा सुंदर तरह से एंड करना, तो वो जस्टिफाई बिल्कुल हो जाएगा। तो ये तो, तो सर आपके लिए वीकनेस नंबर वन।
वीकनेस नंबर टू सर थोड़ा ट्रिकी है, आप वहाँ पे बोल सकते हो sir I am a bit critic type of person, right. तो ये bit critic type of person क्या होगा, मतलब वो पूछेंगे व्हाट इट इज, मतलब क्या वीकनेस बता रहे हो भाई, कैसी वीकनेस है, तो आप वहाँ पे बोलोगे कि मैं क्रिटिसाइज ज़्यादा करता हूँ, थोड़ा ज़्यादा करता हूँ। क्रिटिसाइज एक्चुअली सबको ही करते हैं, तो मैं कैसे, ये मेरे लिए वीकनेस है, मैं थोड़ा ज़्यादा क्रिटिसाइज करता हूँ। हाउ, तो पूछ सकते हैं जस्टिफाई कैसे, क्या मतलब व्हाट इज दिस। तो आप वहाँ पे उस बहुत स्मार्टली उन्हें समझाना कि देखो एक चीज़ आप पहले समझते हो कि नहीं कि जो क्रिटिसाइज करता है, राइट फ्रेंड्स, जो क्रिटिसाइज करता है वो आपका कभी एनिमी हो ही नहीं सकता है, ही इज ऑलवेज योर फ्रेंड, क्योंकि वो आपकी कमियों को आपके सामने ला रहा है। और अगर आप में आगे बढ़ने की क्षमता है और आप चाहते हो आगे बढ़ना, इंप्रूव करना, तो जो क्रिटिसाइज करते हैं उसे ग्लैडली एक्सेप्ट करो, अगर वो गलती है उसे एक्सेप्ट करो और फिर उसे सुधारो कि नेक्स्ट टाइम वो क्रिटिसाइज ना कर पाए। और अगर वो करता है फिर आप में कोई गलती है तो उसे सुधारो। तो देन दैट मीन्स कि आने वाले टाइम में आप बहुत ही मतलब रिफाइंड होकर उनके सामने आओगे, अपने कामों को कर पाओगे। तो लाइकवाइज यू कैन से कि मैं थोड़ा ज़्यादा क्रिटिसाइज करता हूँ, मेरे कुछ कलीग्स, मेरे फ्रेंड्स इसके चलते नाराज हो जाते हैं, that's why it's one of a weakness in me. तो इस क्रिटिसाइज के चलते लोग बुरा तो मान ही जाते हैं मेरे इस बिहेव के चलते, बट इससे बेनिफिट क्या होता है, अगर वो पूछेंगे फिर इसे कैसे ठीक करो, इससे क्या बेनिफिट हो सकता है इस वीकनेस से हमें, तो आप बोल सकते हो कि इसके चलते कि मेरे फ्रेंड्स रहे, रिलेटिव्स रहे, कलीग्स रहे, सो एंड सो जो भी रहे, वो जब मैं क्रिटिसाइज करता हूँ, अगर नेक्स्ट टाइम उन्हें फिर मेरे पास आने की ज़रूरत होती है तो वो उस काम को थोड़ा ज़्यादा अच्छे से करके मेरे सामने लाते हैं, जिससे मैं उसमें कोई गलतियाँ ज़्यादा ना निकाल पाऊँ, क्योंकि पहले ही आपने बताया कि I am a mere bit more type of criticising type of person. तो ये एक आपका ऐसा वीकनेस हो सकता है जो टर्निंग पॉइंट साबित हो जाए आपके interviews में। तो इसके लिए मार्क्स तो आपके कतई नहीं कटेंगे, बट कि आपका एक इंप्रेशन अच्छा जाएगा ही, ये आप बोल सकते हो। तीसरी चीज़, एक और वीकनेस बताता हूँ, वो आप बोल सकते हो sir I am a bit emotional at times. याद रखिएगा ये लाइन, वो पूछेंगे यार व्हाट इज दिस, मतलब a bit emotional at times, क्योंकि वीकनेस हर किसी का अपना हो सकता है, बट कुछ स्मार्ट वीकनेसेस, जो वीकनेस तो लगनी ही चाहिए फ्रेंड्स, वीकनेस तो लगनी ही चाहिए, बट कुछ ना कुछ उसको आप सुधारने की गुंजाइश रखो, या फिर उससे आपके जिस इंडस्ट्री में आप जा रहे हो, जिसके लिए interviews दे रहे हो, वो उसके लिए नुकसानदेह ना हो। तो अ बिट टाइप मतलब इमोशनल पर्सन एट टाइम्स का क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ वेरी क्लियर सर कि कभी-कभी कुछ चीज़ें मुझे बुरी लग जाती हैं या मैं उसमें कंफर्टेबल नहीं हो पाता हूँ at that point of time, थोड़ा सा सेंटिमेंटल हो जाता हूँ, कह सकते हो साथ में I am a bit sentimental या फिर I am a bit type of emotional person at times. तो उसके चलते क्या होता है, थोड़ा सा मुझे अपने अंदर ये चीज़ लगने लगता है कि मैं क्यों मतलब सीरियस हो गया इस मैटर पे। फिर मुझे रियलाइज होता है कि मैंने कोई क्या गलती की थी, और अगर मैंने कोई गलती की थी तो वो गलती क्या है, मैं उसके पीछे वर्क करता हूँ, जिसके पीछे मैं कंटिन्यूसली वर्क कर रहा हूँ, जस्ट बिकॉज कि it's one of my greatest weakness, I become emotional which I shouldn't be, मतलब होना चाहिए बट उतना भी नहीं होना चाहिए जो मेरे साथ हो जाता है एट सम टाइम्स, ये भी नहीं कि हर समय होता हो। तो उस पर मैं वर्क कर रहा हूँ, फिर मैं अपनी गलतियों को देखता हूँ कि मुझसे कहाँ गलतियाँ हुई, फिर उसे मैं रिपीट नहीं करने के लिए मैं उस पर आगे वर्क करता हूँ। तो that's why I can say this is one of my greatest weakness in me, but I am trying to improve it a lot. By how? By realising my all those mistakes which I had committed earlier और previously, and now I am working on it so that कि वो आगे इंप्रूव कर लूँ और फिर वो ना हो।
तो इस वजह से क्या होगा कि अगर आपको बोल दें काउंटर क्वेश्चन में, यार भाई अगर काम कर रहे होगे, आपके सीनियर ऑफिसर्स आपको डांट दें, आपका मैनेजर आपको कह दे यार कैसे काम करते हो, तब तो आप रोना ही शुरू कर दोगे। तो बोलोगे yes sir at times I become emotional, तो मे बी मैं अगर रो भी देता हूँ तो मैं इस बात को पहले ज़रूर सोचूँगा कि आखिर मैं इमोशनल मैं क्यों हुआ, what were the exact reasons for that, मुझे ये बात सुननी पड़ी या फिर मेरे से गलती हुई, फिर मैं उस गलती को दोबारा रिपीट नहीं करूंगा, इस वे में मैं उस पर मेहनत कर रहा हूँ। तो likewise you can say these are some type of weaknesses which can be justified if you say it in such manner. Weakness तो लगनी चाहिए बॉस, ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि it should look like weakness, it should hear like weakness, कि वो समझे हाँ यार वीकनेस ही बता रहा है। मतलब ऐसा भी मत फील कर देना कि ऐसा कुछ बोल दो, ऐसे कुछ फेंक दो यार, उनको लगे यार ये तो वीकनेस के नाम पे इतनी इतनी बड़ी फेंके फेंके जा रहा है, मतलब स्ट्रेंथ ही गिना रहा है। तो वीकनेस तो होनी ही चाहिए। साई वाली जो बात थी वो साई वाले में आप बोल सकते हो ना एक्सट्रीमली साई या ये बोल सकते हो ए बिट साई, ठीक है, सेंटिमेंटल बोल सकते हो, बिट बोल सकते हो। शर्मीला होना कोई गुनाह नहीं है, आप शर्माते हो बट वो कस्टमर डील करना होगा, लोगों से मिलना होगा, तो वो ऐसा इंप्रेशन नहीं दे दे आपका बिट साई बोलना कि उनको लगे ये तो फेस नहीं कर सकता है लोगों को। It doesn't mean कि आप फेस नहीं कर सकते, आप ऐसा बोलना कि थोड़ा शर्मीला हूँ, थोड़ा कम बोलता हूँ लाइकवाइज ऐसे, बट वहाँ आपको बोलना भी पड़ेगा, आपको सेल्स का भी काम करने हो सकता है मिले। तो लाइकवाइज कोई ऐसे वीकनेस नहीं बोलने की कोशिश कीजिए जो आपको मतलब आपके interview में आपको वो क्या देख रहे हैं, वो आपको एट लास्ट वही देख रहे हैं कि वो सामने वाला आदमी मेरा कल को मैनेजर बनेगा, कल को जीएम ईडी बनेगा, वो बैंक को चलाएगा, तो उसमें वो सारे गुण होने चाहिए। क्योंकि वो ऐसा नहीं है कि वो स्किल 5 और 6 में आपको रिक्रूट कर रहे हैं, वो तो आपको स्किल 1 में एज असिस्टेंट मैनेजर एज कह लो रिक्रूटी 1 जनरल बैंकिंग ऑफिसर आपको रिक्रूट कर रहे हैं, तो वो आगे जाके ही ना बनेंगे ईडी और ये बनेंगे, तो उनमें वो सारी क्वालिटीज़ हैं कि नहीं वो तो अभी आपको चेक कर ले रहे हैं। खुद से सोचो भाई कि आपको जो 10 से 15 मिनट की interview होती है, मैक्स 20 मिनट 25 मिनट, तो कितना चीज़ वो आपसे पूछ सकते हैं, कितना कुछ वो आपके बारे में जान सकते हैं। It's a complete big no. No one can tell what type of person you are in just 10 to 15 minutes. But yes, some qualities are there which is present in each and every one person. They can just check it out. वो देख लेंगे और उनके वो पैरामीटर्स जो हैं, उनके वो जो चेक बॉक्स हैं कि ये होनी चाहिए, ये होनी चाहिए, होनी चाहिए, होनी चाहिए, उसके लिए आपको मार्क्स मिलते हैं। वो सब चीज़ों को वो देखते हैं। This is something कि आप उसको स्मार्ट वे में उससे टैकल कर सकते हो, राइट फ्रेंड्स। और interview के अंदर, interview के लिए अपने अंदर ये फीलिंग बिल्कुल भी मत लाना कि वो क्वेश्चन आंसर्स और वो उतने सारे सब्जेक्ट चीज़ें और करंट अफेयर्स उसके लिए आपको मार्क्स देंगे। हो गया सर, हो गया कंप्लीटली, प्रीलिम्स मेंस सब हो गया, सब में देख लिया कितने बुकिस थे, कितने नॉलेज थे, कितने टैलेंटेड थे, क्या स्पीड थे, क्या स्किल्स थे, everything was evaluated. That is the reason that you are sitting over there in front of them at your interviews, right? But here what they are going to look for, they're going to look for you, what type of person you are. Do you have those qualities which are required to be a manager or to be a future GM or ED, right? वो ये देखने वाले हैं। तो उसमें क्या देखेंगे, मेंटेलिटी देखेंगे, साइकोलॉजी देखेंगे, आपके कॉन्फिडेंस को देखेंगे, आपके एक्सप्रेशन को देखेंगे, आपके स्पीचेस को देखेंगे, आपके एटीट्यूड को देखेंगे। तो present yourself in that manner that it should look like that, that you are yes the one, the one who is deserving to become a probationary officer, the future general manager और the person who will run the bank and the banking industry.
तो दैट्स इट फ्रेंड्स, ये आपके वीकनेस के लिए। और अगर आपको वीकनेसेस चाहिए तो आप जाओ ऊपर में फिर लिंक दे दूंगा, वो पिछले सीरीज RRB PO वाली, SBI PO वाली ज़रूर देखो, उसमें मैंने तमाम वो वीकनेसेस को, स्ट्रेंथ्स को, वो सब भी बता दिए हैं। कुछ बैंकिंग टर्म्स, बैंकिंग ये सब जो चीज़ें हैं वो भी आपको मिल जाएंगी SBI वाले में कंप्लीट डिटेल, जो कि मैंने अपने वीडियोज़ में आप लोगों को बताया हुआ है। तो नहीं देखे हो तो काइंडली पहले उन्हें देख लो, उसके बाद इन सब चीज़ों को देखोगे तो रिवाइज भी हो जाएगा और समझ में भी आने लगेगा। नेक्स्ट वाले पार्ट में मैं आपको कुछ हॉबीज़ के बारे में बताने वाला हूं सर, और हॉबीज़ के लिए हमेशा याद रखिएगा, hobby is the game changer, is the turning point of your interviews, क्योंकि हॉबी चीज़ होती है आपकी और वो एक्सपेक्ट रखते हैं, एक्सपेक्टेशन रखते हैं आपसे कि अगर आप अपनी हॉबीज़ के बारे में बता रहे हो तो आप अपने हॉबीज़ से रिलेटेड चीज़ों को जस्टिफाई करना भी जानो। अगर उनसे कुछ वो क्वेश्चन पूछते हैं काउंटर में तो आपको उसके आंसर्स पता होने चाहिए। जीके के आंसर नहीं दोगे मार्क्स नहीं कटेंगे, करंट अफेयर नहीं भी जाओगे, sorry sir I don't know the answer of this question with humble voice and smile अगर आप दोगे आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बट अगर आप अपने हॉबीज़ या फिर उन सब चीज़ों से जो आपसे रिलेटेड जवाब नहीं दोगे तो उसके लिए आपके मार्क्स कटेंगे। चलिए फ्रेंड्स, यही था इस वीडियो में, मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.